durg जिले के कुम्हारी थाने में पदस्थ एक आरक्षक से कुछ लोगों ने मारपीट कर डाली। एक ही परिवार के कुछ लोगों ने घेर कर आरक्षक की पिटाई कर दी और तलवार दिखाकर जान से मारने की धमकी भी दे डाली। शिकायत पर bhilai 3 पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ मारपीट, गाली गलौज और जान से मारने की धमकी और आर्म्स एक्ट की धाराओं के तहत मामला दर्ज कर लिया है। इस मामले में पुलिस ने दो आरोपितों को गिरफ्तार किया है। ऐसा बताया जा रहा है कि पंचशील नगर वेस्ट चरोदा bhilai 3 निवासी बंटी सिंह कुम्हारी थाने में सिपाही के पद पर पदस्थ है। वह ड्यूटी से वापस लौट रहा था, तभी रास्ते में वह सत्यम मेडिकल के पास चरोदा में रुका। इसी दौरान हाउसिंग बोर्ड चरोदा निवासी जसपाल सिंह स्कूटी से वहां से गुजर रहा था। आरोपी की स्कूटी फिसली और वह नीचे गिर गया। सिपाही बंटी सिंह ने आरोपी को उठाने की कोशिश की तो आरोपर ने उस पर ही नीचे गिराने का आरोप लगाते हुए गाली गलौज करना शुरू कर दिया और यही नहीं, अपने भाई सतपाल सिंह और मां कुलदीप कौर को बुलवाकर तलवार भी लहरा दिया। इसके बाद तीनों आरोपियों ने सिपाही बंटी सिंह को घेरकर उसकी बेदम पिटाई भी कर डाली। घटना के बाद पीड़ित सिपाही ने bhilai 3 थाना पहुंचकर शिकायत दर्ज कराई है। इसी आधार पर पुलिस ने आरोपियों के खिलाफ report दर्ज कर सतपाल सिंह और जसपाल सिंह को गिरफ्तार कर लिया है।
तत्पश्चात वो समझा रहे थे, वो जसपाल सिंह द्वारा पुनः जो है फ़ोन करके अपने घर से अपने छोटे भाई और अपनी माँ को जो है बुलाए घटना स्थल में सत्यम मेडिकल के सामने ही, और उनके साथ जो है पुनः जो है बंटी सिंह के साथ जो है इन्होंने मारपीट किया और अपने पास रखे तलवार को निकाल कर जो है उससे भी जो है उसको डराने के प्रयास किए थे, जिस पर से बंटी सिंह की report पर तीनों के विरुद्ध में धारा दो सौ चौरानवे, पाँच सौ तीन सौ तेईस, चौंतीस एवं साथ में पच्चीस से तेईस आर्म्स एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। जसपाल सिंह और सतपाल सिंह को आज जो है न्यायिक रिमांड पर।
बहरहाल bhilai 3 पुलिस ने इस पूरे मामले में विभिन्न धाराओं के तहत आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। ग्रैंड ACN news के लिए शैलेंद्र खरे की report.